गाइस, कैसे हैं आप लोग? होप सो आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GCAM के बारे में। GCAM के बारे में काफ़ी ज़्यादा यूज़र जानते होंगे। गूगल कैमरे के बारे में मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर OnePlus Nord2 के। तो दोस्तों मैं अभी यहाँ पर अपनी वीडियो को स्वाइप अप कर रहा था तो एक भाई का कमेंट आया। वो कमेंट मैं आपको दिखा भी देता हूँ। यूट्यूब पे जाकर नोटिफिकेशन पे जाता हूँ तो ये उन्होंने लिखा कि GCAM की वीडियो बनाओ। तो दोस्तों मैं काफ़ी दिनों से सोच रहा था कि आप लोगों के लिए वो वीडियो लेकर आऊँ। तो दोस्तों वो दिन आज आ चुका है। भाई ने भी थोड़ा सा सजेस्ट किया और एकदम से मैं बैठा हुआ था, टॉपिक आप लोगों की देख रहा था, तो एकदम से निकल कर आया कि हाँ भाई ये मेरे को वीडियो शूट करनी है आप लोगों के लिए। तो दोस्तों देखिए, काफ़ी ज़्यादा यूज़र्स, यूट्यूबर्स बोले तो कि काफ़ी ज़्यादा यूट्यूबर्स इसके ऊपर वीडियोस डाले हुए हैं, लेकिन दोस्तों एक प्रॉपर ट्रिक आप लोगों को नहीं मिली है। तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना एक तरीका आप लोगों को बताया जाए कि GCAM आप लोग कैसे ले सकते हैं। तो दोस्तों हालांकि Android 12 में ऐसा कुछ अवेलेबल नहीं है, लेकिन फिर भी हम कुछ ट्राई करेंगे, कुछ एक्स्ट्रा ट्राई करके देखते हैं कि भाई हमारा कुछ काम चल सके। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और साथ ही साथ इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को स्पेशली प्रोवाइड कर रहा हूँ। जो लोग इंटरेस्टेड रहेंगे GCAM के लिए तो वो यूज़ भी कर पाएंगे आगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको बता दूं, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर न्यू चैनल को SUBSCRIBE करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मैं लाता रहता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको चलना होगा प्ले स्टोर के अंदर और प्ले स्टोर पर आपको सर्च करना होगा जी कैम मीटर। ठीक है, आपको दिख रहा होगा, ये आपको सर्च कर लेना है। GCAM आप लिखेंगे, आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगी, इस पर आपको चले जाना है। यहाँ पर आपको ये बारह एम बी की एप्लीकेशन है, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो मैंने इस पर बटन पर क्लिक कर दिया इंस्टॉल के लिए। अभी कुछ ही सेकंड में ये इंस्टॉल हो जाएगी, आपके सामने देख सकते होंगे आप। ये 80% डाउनलोड हो चुकी है और इंस्टॉलिंग के लिए जा चुकी है। दोस्तों उसके बाद जैसे ही ये इंस्टॉल होती है तो अपन इसको ओपन करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या यही GCAM है? जी नहीं दोस्तों, ये GCAM नहीं है। अगर दोस्तों यहाँ पर आपको camera to API module is enabled on your device अगर इस तरह से लिखा देता है और ग्रीन करके आता है आपके सामने इनेबल्ड, तो दोस्तों आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट स्कैम पे क्लिक करना है, रिक्वेस्ट GCAM पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप रिक्वेस्ट GCAM पे क्लिक करेंगे तो एक एडवर्टाइजमेंट आपके सामने आ जाएगा।
For last minute office needs, India's last minute app.
तो मैं video उसको स्लो कर देता हूँ वॉइस। ठीक है, यहाँ पर आपको स्किप करना होगा। एक्चुअली क्या है, जितने भी एप्लीकेशन अब मार्केट में बन रहे हैं, प्ले स्टोर पर अवेलेबल हो रहे हैं, उनमें आ, मतलब एड्स का बहुत ज़्यादा क्रेज़ चल रहा है। मतलब हर कोई अर्न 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 करना चाह रहा है। बस एप्लीकेशन बना, उसमें बस ऐड लगा देता है इंसान, तो कोई भी यूज़ करता है तो वहाँ पर एड्स का पैसा उनको मिलता है। तो दोस्तों बस वही है कि आ, यहाँ पर एप्लीकेशन में जो आप देखेंगे तो जैसे ही रिक्वेस्ट सेंड करेंगे तो एक एप्लीकेशन में ऐड आएगा, ऐड को आपको स्किप कर देना है। Then उसके बाद दोस्तों आपको नीचे होम के बगल से एक और बटन दिख रहा है, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मल्टीपल मोबाइल की कंपनी के नाम दिए होंगे। यहाँ पर शाओमी दिया हुआ है, सैमसंग, वन प्लस, रियलमी, आ, सारे मोबाइल फ़ोन्स यहाँ पर दे रखे होंगे, तो आपको वन प्लस पे क्लिक कर देना है। अब वन प्लस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को OnePlus Nord2 नहीं ढूंढना है। अगर सपोज़ आप OnePlus Nord2 ढूंढते हैं तो आपको यहाँ पर OnePlus Nord2 यहाँ पर देखने को नहीं मिलने वाला है। जैसे कि मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, OnePlus Nord2 यहाँ पर कहीं भी अवेलेबल देखने को नहीं मिलेगा। आपको सिंपली क्या करना है मैं आपको बता दूँ, थोड़ा सा बॉटम में आएंगे। बॉटम में आने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा यहाँ पर लिखा होगा 2023, थोड़ा सा ऊपर रह गया I think, देख लेते हैं, देखिए 2023। तो दोस्तों आपको इसको यहाँ पर स्टार्ट डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप स्टार्ट डाउनलोड पे क्लिक करेंगे ये डाउनलोड होना अलाउ करना है ना, अलाउ करने के बाद ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट होने के बाद दोस्तों डायरेक्टली एक पॉपअप आएगा, फाइनली कंप्लीट होने के बाद एक पॉपअप आएगा और वहाँ पर आपको डायरेक्टली बोलेगा इंस्टॉल एप्लीकेशन, मतलब इंस्टॉल के लिए आ जाएगा एक पॉपअप। तो आपको उस पर इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है। हालांकि ये मैं इसको स्टॉप करूँगा क्योंकि दोस्तों मेरे पास जो GCAM है वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले इसको मैंने स्टॉप कर दिया है। अब मैं चलता हूँ बाहर डायरेक्टली। अब मैं आपको वो कैमरा दिखाता हूँ। दोस्तों ये दिख रहा होगा आपको जी कैमेटर के बगल से कैमरा, ठीक है। तो ये मेरा वो कैमरा है, इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। दोस्तों जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ कैमरा ओपन हो जाएगा। अभी दोस्तों आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा ये कैमरा यहाँ पर ओपन हो चुका है, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ कि भाई यहाँ पर आपको जितने भी दिख रहे हैं ना सेक्शन, इसके अंदर नाइट साइट है, पोर्ट्रेट है, कैमरा है, वीडियो है और मोड्स है। मोड्स में आपको ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। बाकी आपको कैमरे के अंदर ये चीज़ें मिल जाएंगी। वीडियो के अंदर आपको स्लो मोशन भी देखने को मिल जाएगी। ये बगल में आपके स्लो मोशन दे रखा है, ठीक है। तो इसमें क्या है, आप सपोज़ कैमरे की बात करता हूँ तो इसमें कुछ सेटिंग्स हैं, मैं आपको सेटिंग्स के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए, आप जब कैमरे को ओपन करेंगे तो आपको कुछ सेटिंग्स करनी होंगी, जैसे कि एच डी आर प्लस पे आपको क्लिक कर देना है। बाकी आपको फ्रेम रेट आप भले ही आप डिफ़ॉल्ट कर लीजिए, ऑटोमेटिक ले लेगा वो। मैं तो ये ट्राई करके देख रहा था, एक बार आप डिफ़ॉल्ट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद टाइमर है, फ्लैश ऑन करके रखिए। फिर बाकी आप डिसेबल्ड ये है तो चीज़ें आपके लिए नहीं है काम की। बाकी फिर आप मोर सेटिंग्स में जाएंगे। एक्चुअली क्या है दोस्तों, ये एक ओरिजिनल कैमरा बोलते हैं ना, वो कैमरा है। अगर अभी आप पिक लेंगे, जैसे सपोज़ मैं अभी ले लेता हूँ, देखिए दिखाता हूँ अभी आपको पिक। ये मैंने अभी GCAM से ली है पिक, ठीक है, सेल्फी मोड से। ये भी मैंने सेल्फी मोड से ली। लेकिन दोस्तों इस पिक में आप देखेंगे मेरा मतलब ओरिजिनल जो कैमरा बोलते हैं ना वो चीज़ है। और ये देख रहे हैं आप, ये थोड़ा सा मैं अभी आपको दिखाता हूँ डिफरेंस क्या है। दोस्तों अभी आपको चले जाना है सेटिंग्स के अंदर। तो सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, इसको फ्रंट कैमरे में कन्वर्ट कर लेता हूँ। फ्रंट कैमरे पे आ जाता हूँ मैं। अब मैं आपके सामने आ चुका हूँ यहाँ पर। अब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा वो आ, सीन, मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको जी सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अभी दिख रहा होगा फेस रिटचिंग। फेस रिटचिंग का मतलब क्या है कि अभी मैंने जो इमेज दिखाई, राइट, अभी आप देखेंगे, मैं वापस से दिखाता हूँ आपको, ये आपको इमेज दिख रही है। इसमें क्या है, फेस थोड़ा सा क्लियर नहीं आया, मतलब जो ओरिजिनल पिक आना चाहिए वो पिक आई है, राइट। अभी मैं ऐसे ही नॉर्मली बैठा हुआ था तो ऐसे ही मैंने पिक को क्लिक कर लिया तो आपके सामने ये पिक है, ठीक है। और इसमें थोड़ा सा स्मूथनेस आ रहा है, मतलब कि क्लियरनेस दिख रहा है आपको। तो दोस्तों अभी आप मेरी पिक देख पा रहे होंगे, यहाँ पर पहले से बेटर दिख रही है। अब यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, ये आप देख पा रहे हैं। अगर मैं थोड़ा सा हल्का सा करता हूँ डाउन तो यहाँ पर पिक जो है वो थोड़ी सी स्मूथनेस कम हो जाएगी। फिर उसके बाद वापस से करता हूँ तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है ये। बाकी आ, ये आपको लाइट को बंद ऑफ वन करना है, फ्लैश लाइट को कर सकते हैं। यहाँ से टाइमर दिया हुआ है और एच डी आर प्लस आपको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट मैंने रख रखा है। बाकी चीज़ें वही हैं, आप लोग ट्राई करिए। और रेजोल्यूशन मैंने सोलह रेशियो नाइन का रख रखा है। तो दोस्तों जब आप यहाँ से पिक को क्लिक करते हैं, जैसे सपोज़ आपको ब्राइटनेस बढ़ाना है तो यहाँ से ब्राइटनेस भी बढ़ा सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, सब चीज़ें, और जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं यहाँ से। तो सारे फीचर्स हैं। यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड भी दे रखा है, पोर्ट्रेट मोड में भी वही सारे सिस्टम्स हैं, आप लोग देख पा रहे होंगे। सब कुछ स्मूथनेस, वाइट क्रॉप वगैरह सारी चीज़ें वही हैं, सब कुछ कैमरे को लेकर। तो आप लोग एक बार ये ट्राई करिए। मैंने अभी जो पिक क्लिक किया था मैं आपको दिखा दूँ, ये दोनों पिक किए, क्लिक किए थे कुछ टाइम पहले, तो आपको दिख रहा होगा ये क्वालिटी, मतलब अगर अपन वन प्लस के कैमरे से यहाँ पर आ, क्लिक करते हैं तो क्या होता है कि भाई आपके नीचे पिक के नीचे क्या देखने को मिलता है, यहाँ पर वाइट वाइट शो हो जाता है और पिक जो है वो बिल्कुल बर्बाद हो जाती है, राइट। और इस वाले पिक में भी आप देखेंगे कहीं पे कोई भी वाइटनेस नहीं देखने को मिल रही है। और ये मैंने पिक को एडिट किया है, मतलब इसमें क्या है एक सेक्शंस और है, जब एक और नई वीडियो लाऊंगा इसमें सारी चीज़ें समझाऊंगा।
और
तो आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर तीन पिक मैंने आपको दिखा दी है लगातार, तीनों में डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें देखने को मिल रही हैं। अब आप लोग ट्राई करिए, उसके बाद मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए कि हाँ आपके में ये GCAM काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। दोस्तों ये वीडियो मैंने आ, आप लोगों के लिए ही बनाई है, इसलिए थोड़ा सा अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट भी करिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए और साथ में शेयर भी कीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर एक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दी जाती है। अगर दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट रहता है, कोई भी टेक्निकल इशू रहता है, तो आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पे या टेलीग्राम पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं, आपका भाई आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ बहुत ही जल्द ऐसी किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।